A very good evening class, a very good evening all of you friends. चलिए स्टार्ट करते हैं। Welcome you all Mahendra official YouTube channel. मैं आपका महेंद्रा का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। फटाफट सभी लोग आएंगे और फिर हम लोग आज हम लोग ज्योग्राफी से रिलेटेड बातें करेंगे। ज्योग्राफी से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे बात करेंगे, उनके, उनसे डील करेंगे हम लोग। जल्दी से आइएगा फटाफट। Good evening all of you. फटाफट इसको सर्च, इसको शेयर कर दीजिएगा, फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा। गुड, बहुत बढ़िया। साउंड में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई थिंक साउंड परफेक्ट है। यस, साउंड में कोई इशू नहीं है, कोई ग्लिच नहीं है। आइए बात करते हैं यहाँ पर ज्योग्राफी से। सो लास्ट टाइम हम लोगों ने बहुत सारे यहाँ पर इस तरह से क्वेश्चंस देखे थे, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस देखे थे हम लोगों ने। यहाँ पे सेंसस पढ़ा था, I hope you remember that, ठीक है, सेंसस पढ़ा था प्रॉपर वे में, ये प्रॉपर आपको याद होगा, ठीक है। फिर हम लोगों ने यहाँ पर अर्थ की रोटेशंस पे क्वेश्चंस देखे थे, ठीक है। यहाँ पे एक क्वेश्चन था जिसको मुझे करेक्ट करना था, जिसको मुझे करेक्ट करना था, ठीक है। इसका रियल आंसर होगा वीनस, ठीक है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे जो येलोइश और वाइटिश क्लाउड हैं <clears throat> वो आपको कहाँ पर मिलेंगे, वो आपको वीनस पे मिलेंगे, ठीक है। चलिए फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा। सो लास्ट टाइम मैंने ये डायग्राम बनाया था और बहुत सारी चीज़ें इसमें बता दी थी मैंने, क्या क्या इसको कहा जाता है, क्या क्या इसको नहीं कहा जाता है, वो सारी बातें। फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा। नहीं सर, ग्राउंड पे भी होती है, महेंद्रा यूट्यूब पे भी नहीं होती। यूट्यूब पे तो यहाँ पर पढ़ाया ही जाता है, साथ ही साथ पर ग्राउंड पे भी होती है। आप ग्राउंड भी ब्रांचेस को विजिट कर सकते हैं। ओम सर, चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पे। Good evening all of you, good evening. फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो ये सारे क्वेश्चन देखे थे, सबसे बौना ग्रह किसको कहा जाता है, ये सब देखा था हम लोगों ने। फिर ये एक डायग्राम देखा था, ठीक है। चलिए मैं बस एक बार क्विक रिवीजन करवा रहा हूँ आपका कि हम लोग क्या क्या देख के आ रहे थे, ठीक है। I hope you remember that. ये क्वेश्चन में कहा था how many ecological spots in India, तो यहाँ पे चार हम लोगों ने बात करी थी और उसी के साथ में हम लोगों ने वर्ल्ड में इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट्स कहाँ कहाँ पर है ये भी देख लिए थे। तो आज भी हम लोग बात करेंगे एम सी क्यूज़ ऑफ ज्योग्राफीज़ पे, ठीक है, एम सी क्यू ज्योग्राफी पे। तो आपके सामने यहाँ पर पहला क्वेश्चन आ चुका है, जरा फटाफट रिप्लाई करिएगा, जरा फटाफट रिप्लाई करिएगा, आंसर करिएगा पहले क्वेश्चन का। तो पहला क्वेश्चन क्या है, which instrument records, which instrument records, पहला कौन रिकॉर्ड करता है यहाँ पे वेव्स को, अर्थक्वेक वेव्स को। अभी रिसेंटली आपको पता होगा कि क्रोएशिया में भी अर्थक्वेक आया है, क्रोएशिया में भी अर्थक्वेक आया है, एज you know that, ठीक है, क्रोएशिया में भी अर्थक्वेक आया है, ठीक है। अब कल ही की बात है, ठीक है। तो यहाँ से कोई, यहाँ पे किस इंस्ट्रूमेंट से यहाँ पर किया जाता है, मोनोमीटर से, बैरोमीटर से, क्रोमोमीटर से, किससे किया जाता है, फटाफट बताइएगा। सीन हो रहा होगा सभी को, फटाफट बताइए what is the right answer. किस यंत्र से अर्थक्वेक वेव्स को नापा जाता है, ठीक है। अब अर्थक्वेक वेव्स कौन कौन सी होती हैं? अब भूकंप की जो तरंगे होती हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, अर्थक्वेक वेव्स, ठीक है। अब ये वेव्स कौन सी होती हैं? परफेक्ट आंसर कर रहे हो सभी लोग। तो राइट आंसर क्या है इसका? सिस्मोग्राफ। क्या बोलते हैं इसको सर? सिस्मोग्राफ, ठीक है। अब अर्थक्वेक वेव होती है यहाँ पे, अर्थक्वेक वेव तीन तरह की होती है, ध्यान सुनना, ठीक है। अर्थक्वेक वेव तीन तरह की होती है यहाँ पे, ठीक है। अर्थक्वेक वेव कितने तरह की होती है भाई? तीन तरह की होती है सर। एक होती है सर प्राइमरी वेव्स, ठीक है, आई होप क्लियर हो रहा है, ठीक है। दूसरी होती है सर सेकेंडरी वेव्स, ठीक है, दूसरी होती है सर सेकेंडरी वेव्स, और तीसरी होती है सरफेस वेव। क्या बोलते हैं इसको सर? Surface wave. जो प्राइमरी वेव होती है ये सॉलिड प्लस लिक्विड दोनों में ट्रैवल कर सकती है, ठीक है। और जो सेकेंडरी वेव होती है वो सिर्फ और सिर्फ लिक्विड में ट्रैवल करती है, लिक्विड में ट्रैवल करती है। और नाम से ही पता होगा, इसको ही हम लोग क्या बोल देते हैं सर? लव वेव भी बोल देते हैं। और ये कहाँ पर ट्रैवल करती है सर? सरफेस पे ट्रैवल करती है। आई होप ये क्लियर हो गई बात, इतनी चीज़ क्लियर हो गई फटाफट, हाँ ठीक है। तो जो, अ, जो सिज्मो, यहाँ पर जो अर्थक्वेक की स्टडी होती है वो क्या होती है? वो कहलाती है सिज्मोलॉजी। क्या कहलाती है सर? सिज्मोलॉजी, भूकंप विज्ञान जिसको बोल देते हैं। और जो इसकी ग्राफ होता है जिससे स्टडी किया जाता है वो होता है सिज्मोग्राफ। क्या होता है वो? सिज्मोग्राफ। आई होप क्लियर हो गया यहाँ तक, सिज्मोग्राफ। और जो साइंटिस्ट होते हैं जो इसकी स्टडी करते हैं वो कहलाते हैं सिज्मोलॉजिस्ट। क्या कहलाते हैं भाई? Seismologist. Very good. S wave, P wave और सरफेस वेव। वेरी गुड। इसको पी वेव भी बोल देते हैं, यहाँ पे आप लिखना चाहें तो पी वेव लिख सकते हैं, इसको क्या बोल सकते हैं? एस वेव बोल सकते हैं, इसको एल वेव भी बोल देते हैं। आई होप इतना क्लियर हो रहा है। फटाफट इसको शेयर कर देना, फटाफट इसको शेयर कर देना। <clears throat> अब यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, ठीक है, बैरोग्राफ, ठीक है, बैरोग्राफ बोल दिया जाए। ये किसके लिए होता है? ये एक तरीके से क्या होता है, ये एक पेपर होता है, ठीक है, प्रेशर के लिए। क्यों? क्योंकि बैरोमीटर यूज किया जाता है किसके लिए? बैरोमीटर किसके लिए यूज किया जाता है जल्दी से बताइएगा। Barometer is use for the, barometer किसके लिए यूज किया जाता है? बैरोमीटर यूज किया जाता है आपको प्रेशर के लिए। आई होप क्लियर हो रहा है, प्रेशर के मेजरमेंट के लिए। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, हम्म, बहुत सुंदर, ठीक है। और क्रोमो, यहाँ पर क्रोनोमीटर किसके लिए? टाइम के लिए यूज किया जाता है, ठीक है, टाइम के लिए। तो मेरा आंसर है मोनोमीटर। बताओ किसके लिए यूज किया जाता है? क्वेश्चन मार्क, मोनोमीटर, मोनोमीटर के लिए क्वेश्चन मार्क यहाँ पे। चलिए यहाँ पर एक सिस्मोग्राफ देख लेते हैं कैसा होता है सिस्मोग्राफ, ठीक है। इसको रफ करते हुए यहाँ पे, ठीक है, ये वाला पोर्शन रफ कर देते हैं। एक सिस्मोग्राफ कैसा दिखता है, तो यहाँ पर देख रहे होगे कि सिस्मोग्राफ में क्या होता है कि ये रोटेटरी एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पे लगा हुआ होता है और इस पर एक वेट बंधा होता है, इस तरीके से एक वेट बंधा होता है एक वायर से। अब होता ये है कि हैवी ब्लॉक होने की वजह से क्या होता है कि जब भी अर्थक्वेक आता है तो इस प्रकार से ये क्या करने लगता है, हिलना शुरू कर देता है। क्या करता है? हिलना शुरू कर देता है। और सिस्मोग्राफ इस प्रकार से आपके सामने बनकर आता है।
इस तरह से बन के आता है सामने, समझ में आया? तो इस तरह से यहाँ पर सिस्मोग्राफ बन के आपके सामने आता है, जहाँ पर हमको ये दिखाई देता है कि यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर क्या हो रही है भाई, वेव्स जनरेट हो रही हैं। फटाफट इसको शेयर कर देना। हम्म, प्रेशर डिफरेंस के लिए, दाब के लिए बहुत बढ़िया। हाँ, प्रेशर के लिए, दाब के लिए यहाँ पर अगर बोल दिया जाए, ठीक है, इसको बैरोमीटर बोल देते हैं। सिस्मोग्राफ यहाँ पर क्या है कि तरंगों के लिए, जो यहाँ पर भूकंपीय तरंगे होती हैं, इसको बोलते हैं भूकंपीय तरंगे, भूकंपीय तरंगे। आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो रही हैं, ठीक है। फटाफट बताइए यहाँ तक क्लियर हो रहा है? ये सुनो, बहुत बढ़िया, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। अभी कल ही सिक्स पॉइंट फोर यूरोपियन यूनियन की कंट्री है, यूरोपियन यूनियन क्रोएशिया, ठीक है, क्रोएशिया, जहां पर क्या आया है, कल ही एक भूकंप आया है, जैसे कि आपको पता होगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट, मैग्नीट्यूड, किस, कितने परिमाण का, कितना विध्वंसक यहाँ पर क्या आया भाई? अभी मैंने 6.4 बोला था, तो ये है क्या चीज? यहाँ पर मेजरमेंट की, मेजरमेंट करने के लिए किस तरह के मापक का यूज किया जाता है? बैरोमीटर का यूज किया जाता है, एनीमोमीटर का यूज किया जाता है, कैल्विनोमीटर का यूज किया जाता है, या लास्ट में आ रहा है सर रिक्टर स्केल की यूज किया जाता है। फटाफट बताइएगा यहाँ पे, फटाफट बताइएगा आंसर, फटाफट आंसर करिएगा, फटाफट शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, और कमेंट भी करिएगा, ठीक है। जितने हैं उतने तो कम से कम लाइक होने चाहिए, यस और नो? हाँ, very good, very good, answer आना शुरू हो गया सभी का। बहुत सिंपल से क्वेश्चन है ये तो, ये तो बहुत सिंपल से क्वेश्चन है, धीरे धीरे क्वेश्चन के लेवल को बढ़ाऊंगा मैं, ठीक है, बट धीरे धीरे <clears throat> क्लियर हो रहा है। <clears throat> रिक्टर स्केल, वेरी गुड। अगर हम लोग यहाँ पर बात कर ले, ठीक है, बैरोमीटर किसके लिए यूज होता है सर? प्रेशर के लिए, हम लोग जानते हैं सर, किसके लिए सर? प्रेशर के लिए। एनीमोमीटर, ठीक है, एनीमोमीटर यहाँ पर अगर हम बात करें तो किसके लिए यूज होता है, ठीक है। कैल्विनोमीटर किसके लिए यूज होता है? टेम्परेचर के लिए, कैल्विन, ठीक है, टेम्परेचर। और रिक्टर स्केल किसके लिए? अर्थक्वेक की वेव्स के लिए। एनीमोमीटर बताइए किसके लिए यूज होता है, फटाफट बताइएगा। डी आंसर है, वो तो पता ही है, ठीक है, D answer is the right answer. अब यहाँ पे देखो जरा, इसका राइट आंसर क्या होगा, फिर से बता दे रहा हूँ मैं, डी होगा इसका आंसर, ठीक है, डी आंसर होगा। चलो मेरा क्वेश्चन का आंसर क्या है, एनीमोमीटर किस लिए यूज किया जाता है, एनीमोमीटर किस लिए यूज किया जाता है। चलिए अब यहाँ पर बात कर लेते हैं, ठीक है। हाँ, अब देखो रिक्टर स्केल पे ये था क्या ग्राफ, ये क्या था, ये था बेसिकली ग्राफ जिसको हम लोगों ने सिस्मोग्राफ बोला था, ये सुनो, ठीक है। हायर एम्पलीट्यूड का मतलब क्या है, हायर सिस्मिक वेव्स। ये जितनी ज़्यादा एम्पलीट्यूड आ रहा है इसके ऊपर, इसको यहाँ पर क्या बोलते हैं, यहाँ पे ठीक है, ये एम्पलीट्यूड आ रहा है, क्लियर हो रहा है यहाँ तक? हम्म तो ज़ीरो टू नाइन की कैटेगरी होती है, ज़ीरो टू नाइन की कैटेगरी आपको दिखाई दे रहा होगा। और अभी जो क्रोएशिया में आया है वो कहाँ पर आया है भाई, यहाँ पर अगर देखा जाए 6.4 की कैटेगरी आया है तो उसको हम लोग स्ट्रॉन्ग बोल देते हैं। क्या बोलते हैं सर? हाँ, एनीमोमीटर विंड स्पीड के लिए अनामिका, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। राहुल बहुत बढ़िया, फटाफट इसको शेयर कर देना। चलो बहुत बढ़िया, विंड की स्पीड के लिए, ठीक है। यहाँ पे मैं सीधे सीधे लिख सकता हूँ सर वेलोसिटी ऑफ विंड के लिए यूज किया जाता है, यस नो, वेलोसिटी ऑफ विंड के लिए यूज किया जाता है। आई होप यहाँ तक क्लियर है चीज़ें, फटाफट इसको शेयर कर देना भाई, ठीक है। हम्म भूकंप तरंग बहुत अच्छे। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे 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 क्या होता है कि एक से दूसरे के ऊपर जंप करता है, टेन की पावर इंक्रीज करने लगती है, मतलब ये पावर्स में क्या हो जाता है, बढ़ना शुरू हो जाता है। आई होप क्लियर हो रही है यहाँ तक बातें, ठीक है। उतना दस गुना ज़्यादा सीवियर हो जाता है अर्थक्वेक। आई होप क्लियर हो रहा है। तो ये है Richter magnitude, I hope clear हुआ, वेरी गुड वेरी वेल। चलिए आगे बात कर लेते हैं यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है। एक सेकेंड, हम्म अब देखिए कुछ अपरेटस पे, जैसे यहाँ पर अपरेटस आए हैं तो अपरेटस पे बात कर लेता हूँ। ये कौन सा, ये कौन सा है, इसको बोलते हैं विंड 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 वेन। ये क्या बताता है, डायरेक्शन ऑफ विंड। क्या बताता है ये, हमेशा दिशा बताता है। क्या बताता है, दिशा, कि नॉर्थ ईस्ट वेस्ट इस तरह से किस डायरेक्शन में है, ठीक है ना। नॉर्थ में है, साउथ में है, ठीक है, ईस्ट में है या वे-, वेस्ट में है, नॉर्थ ईस्ट या फिर साउथ वेस्ट में है, किस डायरेक्शन में है। नेक्स्ट यहाँ पर बैरोमीटर होता है। बैरोमीटर में यहाँ पर क्या भरा होता है, यहाँ पर भरा होता है मर्क्यूरी। क्या भरा होता है sir, mercury. I hope clear है, ठीक है। मर्क्यूरी भरा होता है जिसको बोलते हैं एच जी। क्या बोलते हैं, एच जी। अब मुझे यहाँ पर बताइएगा इसका मिनरल कौन सा होता है, इसका यहाँ पर और कौन सा होता है, और, और कौन सा होता है, हाँ कौन सा और होता है, एच जी के लिए कौन सा और होता है, फटाफट बताइएगा, ठीक है। और मर्क्यूरी की कंडीशन क्या होती है, इंपॉर्टेंट कंडीशन बता रहा हूँ, ये लिक्विड कंडीशन में होता है। रूम टेम्परेचर पे किस कंडीशन में होता है ये, ये लिक्विड कंडीशन में होता है, मतलब तरल रूप में होता है। तरल रूप में होता है कहाँ पर, सामान्य रूप टेम्परेचर पर। आई होप क्लियर हो रही चीज़ें, ठीक है। तो ये दोनों तरह से, ये प्रेशर में भी क्या कर देता है, प्रेशर में भी क्या कर देता है, अपने वॉल्यूम को इंक्रीज कर देता है, वॉल्यूम इंक्रीज कर देता है, ठीक है। और साथ ही साथ में जब टेम्परेचर इस पर पड़ता है तो उस समय भी ये अपने वॉल्यूम को इंक्रीज कर देता है, मतलब एक्सपैंड होना शुरू हो जाता है, एक्सपेंडेशन, एक्सपैंड करना शुरू कर देता है, हाँ है ना। वेरी गुड राहुल, अ, यहाँ पे आंसर किया है किसने, अ, अमरीश ने, अमरीश ने बहुत सही आंसर किया है भाई। सिनेबार, ठीक है, cinnabar is the right answer, very good very good, बहुत बढ़िया, ठीक है। हाँ चलिए फटाफट यहाँ पे देखिए जरा, ठीक है। तो यहाँ पे मर्क्यूरी का यूज़ किया जाता है किसमें, बैरोमीटर में, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। एक साथ साथ बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग कवर करते चलते हैं भाई, ठीक है। यहाँ पर अगर बात किया जाए बैरोमीटर प्रेशर मापने के लिए किया जाता है, ठीक है। और नॉर्मल जो होता है 36 M M of H G माना जाता है, 36 M M of H G माना जाता है क्या, नॉर्मल प्रेशर, ठीक है। नॉर्मल प्रेशर क्या माना जाता है, 36 M M of H G माना जाता है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। फिर यहाँ आ जाता है एल्टीमीटर। आपको याद होगा मैंने आपको पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था मैंने, मैंने आपको पढ़ाया था ये हमारी अर्थ सरफेस होती है, I hope you remember that, ठीक है। हम लोग इस पर बात कर चुके थे कई बार, ठीक है। इस तरीके से अगर ये हमारी अर्थ है, ठीक है, अगर ये हमारी अर्थ है तो हमने क्या बताया sir, troposphere, troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere. I hope you remember that, ठीक है, I hope you remember that, ठीक है। ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, आइनोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। तो यहाँ पे फटाफट मुझे हाइट बता देना, फटाफट मुझे हाइट बता देना, टेम्परेचर बता देना। तो यहाँ पर जो हाइट पता लगती है, अल्टीमीटर किसके लिए, हाइट, ठीक है, हाइट के लिए होता है। किसके लिए, हाइट। समझ में आया? हम लोगों ने अलग अलग हाइट बता दी ना कि आपका ट्रोपोस्फेयर किस हाइट तक होता है। वेरी गुड सिनेबार, बहुत अच्छे आंसर कर रहे हो सभी लोग, बट मेरा आंसर यहाँ पे बताइए ये, ठीक है। सिनेबार की यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, सिनेबार तो हो चुका है, मैंने यहाँ एटमॉस्फेयर की बात कर रहा हूँ, ठीक है, एटमॉस्फेरिक लेयर की बात कर रहा हूँ, जिसको मैंने यहाँ पर आपको लिखाया था, ठीक है। लैटिट्यूड, वेरी गुड, बहुत अच्छे, ठीक है। लैटिट्यूड के लिए, लैटिट्यूड के लिए नहीं होता है, लैटिट्यूड के लिए नहीं होता लोकेश, हाइट के लिए होता है। नमस्कार नमस्कार, हाइट के लिए होता है। फटाफट इसको शेयर कर देना, ठीक है, हाइट के लिए होता है ये, ठीक है, हाइट बताता है यहाँ पे। I hope clear है, ठीक है, हम्म, ठीक है, चलिए क्लियर है। हाइट ऑफ एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर की हाइट बताने के लिए होता है। I hope यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। मुझे ये बताइए ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, यहाँ पर क्या बताया था मैंने, ट्रोपोस्फेयर की हाइट कितनी है, वेरी गुड 16, बहुत अच्छे, 8 टू 18 किलोमीटर है आसपास ट्रोपोस्फेयर की। फिर स्ट्रेटोस्फेयर में मीजोस्फेयर, आइनोस्फेयर, एक्सोस्फेयर। चलिए फटाफट यहाँ पर बात कर लेते हैं जरा आगे। आगे जब हम लोग बात कर रहे हैं तो वर्षा का मात्रक क्या होता है, वर्षा को, वर्षा को यहाँ पर नापने वाला, वर्षा जो नापती है उसके लिए क्या होता है भाई, यहाँ पे दो तरीके से फनल होते हैं, ठीक है। एक तो प्लास्टिक का एक सेंट्रल फनल होता है जो कि ओरिजिनल रेन गॉज कहलाता है, ठीक है, एक बड़ा सा रेन गॉज होता है। तो जितनी बारिश होती है एक बार में, यहाँ पर ये बता देता है कि कितनी सेंटीमीटर आपकी वर्षा हुई है। I hope clear है। तो ये इसको, ये किसके लिए होता है, रेनफॉल के लिए होता है। दूसरा क्या होता है, एनीमोमीटर, जो हम लोग अभी बात कर रहे थे किसके बारे में sir, velocity of वेलोसिटी ऑफ विंड के लिए। I hope you remember that. इसीलिए मैंने सारे ऑपरेटर्स दिखा दिए, इसीलिए मैंने सारे ऑपरेटर्स दिखा दिए ताकि आप यहाँ पर क्या कर सको, दिमाग में आपकी ये चीज़ें बैठ जाएं। अगर यहाँ से क्वेश्चन सिंपल पूछा जाए तो आप आंसर कर सकते हो। पवन के वेग के लिए, वेलोसिटी ऑफ विंड के लिए, पवन के वेग के लिए माना जाता है। फिर आता है six anemometer, six maximum and minimum. ये होता है क्या, एक होता है डे एंड, यहाँ पर डे, डे एक डे एंड नाइट का क्या होता है कि कोई भी पर्टिकुलर डे है, ठीक है, कोई भी पर्टिकुलर डे है, उस डे का मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर रहता है। ये, ये क्या होता है, ये मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर रहता है। आई होप इतना चीज़ें क्लियर हो रही है सभी को। फटाफट रिप्लाई करिएगा और बताइएगा ये क्या होता है। ये मैक्सिमम मिनिमम टेम्परेचर बताता है, ठीक है। ये किसके लिए होता है सर, मैक्सिमम मिनिमम टेम्परेचर बताता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने कितने सारे देखे, हम लोगों ने बहुत सारे देखे। हम लोगों ने एनीमोमीटर देख लिया, ठीक है, हम लोगों ने यहाँ पर, अ, सिस्मोग्राफ देख लिया, हम लोगों ने यहाँ पर बैरोमीटर देख लिया, ठीक है, हम लोगों ने यहाँ पर सिक्स एन, अ, यहाँ मिनिमम थर्मोमीटर देख लिया, रेन गॉज देख लिया यहाँ पर, ठीक है, अल्टीमीटर देख लिया। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख डाली। आई होप इतना क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, द फॉलोइंग, यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ रहा है, द प्लेस, ऐसा प्लेस बता जहां पर अर्थक्वेक का ओरिजिन होता है, ऐसा प्लेस जहां पे, अ, भूकंप का, भूकंप का यहाँ पर एक बात किया जाए उत्पन्न होता है, यहाँ पे ओरिजिन होता है यहाँ पे, ठीक है। चलिए भूकंप उत्पत्तित होता है एपिसेंटर पे, फोकस पे, सिज्मल पे या फिर यहाँ पर एम्फीड्रोमिक पॉइंट पे, ठीक है। अभी ये सब बताता हूँ क्या क्या होता है क्या नहीं होता है, ठीक है। चलिए बताइए फटाफट, ठीक है। भूकंप जहाँ पे आता है उसको क्या बोलते हैं, फटाफट बताइए। हम्म, बहुत बढ़िया। हम्म, जल्दी जल्दी बताइएगा, फटाफट शेयर करिएगा इसको। हम्म, एपिसेंटर या फोकस, एपिसेंटर या फोकस। हम्म, नया सा नाम दिख रहा है, नया सा नाम दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। राइट आंसर क्या होता है यहाँ पे हमेशा, जहां पे देखो प्लेस वेयर ओरिजिन, जहां पे हमेशा भूकंप का ओरिजिन होता है वो होता है फोकस, उसको बोलते हैं फोकस। और जहां पर पहली बार सबसे पहले कौन सी वेव, पी वेव सबसे पहले आती है, और पी वेव जहां जिस सरफेस पर स्ट्राइक करती है उसके बाद में भूकंप इस तरीके से आगे की ओर बढ़ता है, इस तरीके से आगे की ओर बढ़ता है, तो वो प्लेस हो जाता है एपिसेंटर। क्या हो जाता है सर, एपिसेंटर हो जाता है। तो यहां पर पूछ रहा है कि place of origin, place of origin पूछ रहा है, समझना, प्लेस ऑफ ओरिजिन पूछ रहा है क्वेश्चन में, ठीक है। प्लेस ऑफ ओरिजिन पूछ रहा है तो यहां पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, ठीक है, अगर सेंटर पूछता तो ऑब्वियस ही बात है क्या हो जाता, फोकस हो जाता। आई होप क्लियर है। कोई भी फॉल्ट जोन होता है जहां से उत्पत्तित होता है वो कहलाता है फोकस, वो कहलाता है यहाँ पर फोकस। और जहां जिस प्लेस पर पड़ रहा है, जिस प्लेस पर पड़ रहा है उसको यहाँ पर क्या बोलते हैं, एपी सेंटर बोलते हैं। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, यहाँ तक क्लियर हो रहा है। चलिए अब यहाँ पर एक रिसेंटली कल की ही घटना है, कल की ही घटना है आपके सामने। कहाँ पर आया है भाई अर्थक्वेक? अर्थक्वेक कहाँ पर आया है भाई? ठीक है, अर्थक्वेक कहाँ पर आया है भाई? सिक्स पॉइंट, यहाँ पर सिक्स पॉइंट फोर अर्थक्वेक कहाँ पर आया है भाई? बेसिकली यहाँ पर क्रोएशिया, ये कंट्री है क्रोएशिया, ठीक है। बेसिकली कहाँ पर आया अर्थक्वेक? क्रोएशिया में आया। क्लियर है इतना? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। कहाँ पर आया सर? क्रोएशिया में। एपिसेंटर कहाँ पे है? ठीक है, अब इसको यहाँ पर अगर क्वेश्चन आ जाए अर्थक्वेक का एपिसेंटर क्या था, अगर मैं बोलूँ प्लेस ऑफ अर्थक्वेक कहाँ पर आया, एपिसेंटर कहाँ पे पड़ा, तो वो क्या हो जाएगा सर? क्रोएशिया में। आई होप क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। और यहाँ पर अगर क्रोएशिया की कैपिटल की बात करी जाए तो ज़ैग्रेब, क्या कैपिटल है इसकी? ज़ैग्रेब। ये नेटो मेंबर भी है, ये नेटो मेंबर है, North Atlantic Treaty Organization, North Atlantic Treaty Organization का भी मेंबर है और ईयू का भी मेंबर भी है। किसका मेंबर भी है ये? ईयू का भी मेंबर है, यूरोपियन यूनियन का भी मेंबर है। और इसके साथ साथ में जो इसके आफ्टर क्वेक्स है, ऐसा नहीं है ये पहली बार ही आया है, ठीक है। ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट, ठीक है, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट को भी आया और फिर ट्वेंटी नाइन को भी यहाँ पर अर्थक्वेक आया। बट ये जो दो दिन आए हैं अर्थक्वेक, जिसको हम लोग बिफोर मैथ या आफ्टर मैथ बोल देते हैं, तो ये जो है बहुत स्लो रिक्टर स्केल के, बहुत स्लो रिक्टर स्केल के थे। जो ये था ये कितना था भाई? सिक्स पॉइंट फोर का, मतलब स्ट्रॉन्ग अर्थक्वेक था। इसी के साथ में यहाँ पर हंगरी, ऑस्ट्रिया, सर्बिया, ठीक है ना, ये सब एरियाज में भी इसका क्या है, आफ्टर शॉक्स दिखाई दिए हैं। ये सारा इतना बड़ा इसका एरिया बना है। आई होप क्लियर है, ठीक है, आई होप यहाँ तक क्लियर है। इसके पहले क्रोएशिया में 1964 में एक मेजर अर्थक्वेक आया था, एक आज मतलब 2020 में आया है, मतलब अंत जाते जाते यहाँ पर आया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, यहाँ पर ये कल अर्थक्वेक से जुड़ी हुई सारी जानकारी हम लोगों ने बात करी, अर्थक्वेक से जुड़ी हुई सारी जानकारी और अर्थक्वेक पे क्या-क्या क्वेश्चन कहाँ कहाँ से बन सकते हैं वो भी हम लोगों ने देखे। अच्छा, भारत में क्या आया है अर्थक्वेक? ठीक है, भारत में अभी रिसेंटली दिल्ली में आया था, रिसेंटली दिल्ली में आया था, रिसेंटली दिल्ली में आया था। उसके पहले नेपाल में आया था, ठीक है। नेपाल में कब आया था जल्दी से बताना, नेपाल में कब आया था? बहुत सीवियर आया था, ठीक है। काठमांडू उसका एपी सेंटर था। इंडिया के भुज में आया था, ठीक है, भुज में आया था गुजरात में। जी डाउट बोलिए।
आई होप यहाँ तक क्लियर है। सुनामी क्या होती है? अब यहाँ पे देखो, tsunami are originated from the sea wave, earthquake, hurricane या रोटेशन ऑफ अर्थ। मतलब जो सुनामी होती है समुद्र की लहरों के कारण होती है, भूकंप के क्या कारण होती है, या तूफान के कारण होती है, या फिर यहाँ पर पृथ्वी के घूर्णन के कारण होती है। फटाफट रिप्लाई करना, फटाफट रिप्लाई करना जल्दी से। हम्म, चलिए आंसर आ रहा है यहाँ पे बहुत सारे लोगों का। हम्म, 2011 में आया था नेपाल में? नहीं, 2011 में नहीं आया था। बिहार में, वेरी गुड। चलो क्लियर है। हम्म, राइट आंसर क्या होगा इसका? सुनामी क्या होती है? अर्थक्वेक होता है। सुनामी क्या है? एक अर्थक्वेक है, ठीक है, एक भूकंप है, ठीक है। होता क्या है देखो यहाँ पे, जैसे मान लो कि ये क्या है, ये सरफेस है, ठीक है, ये क्या है, ये सरफेस है और ये वाटर है, ठीक है। ये क्या है, ये कॉन्टिनेंट है और ये क्या है, ओशियन फ्लोर है, ठीक है, ओशियन का तलहटी है। अब यहाँ पर अगर कोई प्लेट्स में ज़रा सा भी क्या होगा, कंपन शुरू होगा, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर क्या होगा, यही कंपन ऊपर की ओर आएगा, तो ये वेव्स जो हैं बहुत तेज़ी से ऊपर की ओर उठती चली जाएंगी। ये सुनो, बहुत तेज़ी से ऊपर की ओर उठती चली जाएंगी, तो सी वेव आंसर नहीं होगा। आंसर क्या होगा, अर्थक्वेक होगा इसका आंसर। समझो जरा ध्यान से, कॉन्सेप्ट को समझो जरा ध्यान से, ठीक है, कॉन्सेप्ट को समझो जरा ध्यान से। जल्दी आइए फटाफट, जल्दी से बताइएगा। हिंदी अलग है? अच्छा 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 अच्छा, हाँ हाँ, हिंदी थोड़ा सा अलग है। हाँ, हिंदी के लिए अगर देखोगे तो ये आंसर हो जाएगा, समुद्र की लहरें उठती हैं। हाँ, सुनामी के कारण उत्पन्न होते हैं समुद्र की लहरें, सही कहा, सही क्वेश्चन है, ठीक है। बट यहाँ पे जो लिखा हुआ है सुनामी आर ओरिजिनेटेड, बेसिकली क्या होना चाहिए यहाँ पे, सुनामी निम्नलिखित में से किन के कारण उत्पन्न होती है, ठीक है, सुनामी निम्नलिखित में किसके कारण उत्पन्न होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन होना चाहिए, तो आंसर हो जाएगा क्या, भूकंप। देखो क्वेश्चन चेंज होने की वजह से कितनी सारी चीजें चेंज हो जाती हैं। आई होप क्लियर हो गई। हम्म, चलिए क्लियर है रजनीश, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। फटाफट इसको शेयर कर देना। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे ये देखिए, अगर ईपी सेंटर यहाँ पर है, ठीक है, ईपी सेंटर यहाँ पर है तो जनरेट यहाँ पर होगी, बट जनरेट, जनरेट होते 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 धीरे धीरे क्या होगा, ओपन, ओपन सी में तो बहुत आराम से चल रही होगी, लेकिन जितना पास पास जाती जाएगी उतना ज़्यादा ये क्या हो जाएगी, बड़ी होती चली जाएगी। आई होप क्लियर हो रहा है। अब देखो यहाँ पे इधर आते आते कैसे बढ़ती चली जा रही है, इधर आते आते सी लेवल ये नॉर्मल है, यहाँ पर बढ़ता चला जा रहा है। आई होप इतना क्लियर है सभी को, दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? हम्म, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन आ रहा है, what would be the duration of a year in the distance between the earth and sun gets double. ठीक है, ठीक। अब जो अर्थ की जो डिस्टेंस है वो डबल कर दी जाए तो यहाँ पर क्या होगा, जल्दी से बताइए। ठीक है, ये क्वेश्चन बताइएगा जरा, जल्दी से बताइएगा। अर्थ और सन की डिस्टेंस डबल कर दी जाए, अर्थ और सन की अभी डिस्टेंस कितनी है, अगर दूरी की हम लोग बात करते हैं, अभी डिस्टेंस कितनी है यहाँ पे, डिस्टेंस जो है वो एवरेज मानते हैं हम लोग कितनी, 15 करोड़ किलोमीटर। कितनी मानते हैं हम, 15 करोड़ मीटर, 15 करोड़ किलोमीटर। अब इसका अगर डबल हो जाए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हम्म, कितने वर्ष में एक पूरा एक चक्कर कितना लगेगा। अब ध्यान से सुनो, यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट और आ जाता है, यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट और आ जाता है। ये हमारा सन, ठीक है, ये हमारा सन, ठीक, ठीक। अब यहाँ हम्म, फटाफट बताओ, चलिए फटाफट आंसर करिएगा। हम्म, गुड। हम्म, तो अब यहाँ पर अगर डिस्टेंस की बात करते हैं, ये जो डिस्टेंस है ये शॉर्टर डिस्टेंस है, ठीक है, ये कैसे डिस्टेंस है, ये शॉर्टर डिस्टेंस है, ये है सन, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा बढ़ाना था। ये क्या है, ये फार्दर डिस्टेंस है, सबसे ज़्यादा डिस्टेंस है, और ये क्या है, ये शॉर्टर डिस्टेंस है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है, ठीक है। जो शॉर्टर डिस्टेंस होती है सन से वो क्या कहलाती है, ये क्या कहलाती है, जो शॉर्टर डिस्टेंस होती है इसको बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, जो शॉर्टर डिस्टेंस होती है इसको बोलते हैं पेरीहेलियन। क्या बोलते हैं इसको, पेरीहेलियन। आई होप क्लियर है यहाँ तक, पेरीहेलियन, ठीक है, एक सेकेंड, हम्म, पेरीहेलियन। और जो लार्जर डिस्टेंस होती है उसको क्या बोलते हैं सर, एपहेलियन। क्या बोलते हैं इसको, एपहेलियन। चीजें क्लियर हो रही हैं। हिंदी में इसको बोलते हैं यहाँ पर ठीक है, अप सूर्य, ठीक है, यहाँ पर उपसूर्य, ठीक है। I hope I hope clear है। सूर्य नहीं सौर्य बोलते हैं, ठीक है, उपसौर्य बोल देते हैं। डिस्टेंस क्लियर हो रही है यहाँ तक? Very good, perfect. Hmm what is the right answer? Right option इसमें है ही नहीं, ठीक है, राइट ऑप्शन इसमें है ही नहीं, कई गुना बढ़ जाएगी यहाँ पे, ठीक है ना, क्योंकि देखो डिस्टेंस हो जाएगी डबल, डिस्टेंस हो जाएगी डबल, ठीक है, कई गुना बढ़ जाएगी यहाँ पे। क्लियर? ये राइट आंसर नहीं होगा, ये राइट आंसर नहीं होगा, ये राइट आंसर नहीं होगा। क्लियर हो रहा है यहाँ तक? और ये भी राइट आंसर नहीं होगा, इससे ज्यादा होगा, मोर देन दिस, ठीक है, मोर देन मोर देन सेवन, ठीक है, मोर देन सेवन थर्टी। और राइट आंसर नहीं है तो यही राइट आंसर हो जाएगा हमारे लिए डी। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, चलो यहां तक क्लियर है भाई, डन। हम्म नेक्स्ट यहां पर बात कर लेते हैं, आइए नेक्स्ट यहां पर क्या बात कर रहे हैं हम लोग, साइक्लोन के बारे में, ठीक है। चाइना के साइक्लोन के बारे में बताइएगा फटाफट, जल्दी से बताइए। हम्म ऑप्शन हटाना भी तो पड़ता है ना, कहीं कहीं पे यहाँ ये भी तो होता है नन ऑफ दीज, अब नन ऑफ दीज नहीं लिखना था मुझे तो इसलिए मैंने वो लिख दिया, ठीक है। चलिए फटाफट बताइएगा। यहाँ पे चाइना, ठीक है, चाइना में कौन से हेरिकेन्स आते हैं? हेरिकेन्स आते हैं, टॉर्नेडोज आते हैं, यहाँ पर ट्विस्टेड आते हैं या टाइफून आता है? जल्दी से बताइए, जल्दी से फटाफट बताइएगा। हम्म चाइना में जो चक्रवात आते हैं उनको क्या बोला जाता है? पूरा चक्रवात दिखाऊंगा कैसे कैसे क्या आते हैं, कहाँ पर आता है, ठीक है, जल्दी से बताइए यहाँ पे, ठीक है। हम्म ठीक, जल्दी से बताइएगा, ठीक। अब देखो होता क्या है, ध्यान सुनना, ठीक है। ये हमारी अर्थ है और ये हमारी अर्थ में क्या है, ये इक्वेटर है, ध्यान सुनना, ये क्या है, ये इक्वेटर है। हमेशा अगर आप चक्रवात की बात करते हैं तो ये यहाँ पर कैसे आते हैं, कैसे आ रही है, ये क्या बोलते हैं इसको, एंटी क्लॉकवाइज। कैसे बन रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर कैसे बनते हैं ये एंटी क्लॉकवाइज, और यहाँ पर कैसे बनते हैं ये क्लॉकवाइज, ठीक है। अगर हम साइक्लोन की बात करते हैं तो ये नदर्न हेमिस्फीयर में, नदर्न हेमिस्फीयर में कैसे होते हैं सर, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। और सदर्न हेमिस्फीयर में वेरी गुड टाइफून आंसर कर रहे हो, बहुत बढ़िया, सही आंसर क्या होगा इसका, टाइफून। तो सदर्न हेमिस्फीयर में अगर हम बात करते हैं इसको बोलते हैं क्लॉकवाइज, ठीक है, क्लॉकवाइज बोल देते हैं। तो अलग अलग जगह अलग अलग बनाए जाते हैं, जैसे ये देखो, ये हम मैं बनाने जा रहा हूँ अब, ठीक है, एक बनाने जा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब देखो ये क्या है, इक्वेटर, ये क्या है, जल्दी से बताना यहाँ पे। अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं क्या है, जीरो डिग्री इक्वेटर है, ये क्या है, twenty three and half Tropic of Cancer. कहने का क्या मतलब है इसको, इसको बोलते हैं कर्क रेखा। क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं कर्क रेखा, इसको बोलते हैं मकर रेखा। आई होप क्लियर है वो यहाँ पे, ठीक है। Twenty three and half Tropic of Capricorn, ठीक है। अब इसके बीच में जो भी साइक्लोन बनते हैं, इसके बीच में जो भी साइक्लोन यहाँ पर बनते हैं, जो भी साइक्लोन यहाँ पर बनते हैं, ठीक है, इन्हीं को हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, देखो पहले ट्रॉपिकल और, अ, मिड लैटिट्यूड साइक्लोन के बारे में समझ लो, फिर यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना, ठीक है। हाँ पहले कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं ये इस तरीके से, ठीक है, तो ये क्या है, ये है sixty six and half north, और यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं ये भी क्या है, sixty six and half south. इसको क्या बोल देते हैं यहाँ पर, इसको बोलते हैं आर्कटिक सर्कल। आर्कटिक सर्कल को क्या बोलते हैं, आर्कटिक वृत्त, और इसको क्या बोलते हैं, एंटार्क्टिक सर्कल, एंटार्क्टिक वृत्त बोल देते हैं। आई होप क्लियर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो साइक्लोन आते हैं, ध्यान सुनना, किस जगह बता रहा हूँ मैं, मैं यहाँ पर साइक्लोन बता रहा हूँ आपको, ठीक है। इस जगह जो साइक्लोन आते हैं इन दोनों जगह, इनको क्या बोल देते हैं, इनको मिड लैटिट्यूड बोल देते हैं। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ से इस तरीके से आप लैटिट्यूड खींचते हो तो यहाँ पर कौन सा लैटिट्यूड आता है, 90 डिग्री लैटिट्यूड आता है, या सुनो यहाँ पर 0 डिग्री, तो मिड कहाँ बनेगा, मिड कहाँ पर बनेगा, यहीं तो बनेगा, मतलब 45 पे बनेगा। और यहाँ पे अगर देख रहे हो तो 45 कहाँ लाई कर रहा है, 45 हमेशा आपको लाई करता हुआ दिखाएगा यहाँ पे, तो 45, ठीक है, 45 यहीं पे लाई करेगा, इसीलिए इसको मिड लैटिट्यूड भी बोल देते हैं। इनको क्या बोलते हैं, ध्यान सुनना, मैं क्या बोल रहा हूँ फिर से, फिर से क्या बोलता हूँ, इनको बोलते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन। क्या बोलते हैं इनको सर, ट्रॉपिकल साइक्लोन। और इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं टेम्परेट साइक्लोन। क्या बोलते हैं सर, टेम्परेट साइक्लोन, ठीक है। नॉर्थ पोल पे साइक्लोन नहीं दिखाई देगा आपको, ठीक है, नॉर्थ पोल पे साइक्लोन नहीं दिखाई देगा वहां पे, क्योंकि वहां पर गर्म हवा बनती नहीं है, ठीक है, गर्म हवा, हवा ऊपर उठ नहीं सकती है तो ठंडी हवा नीचे नहीं आती है, समझ में आया, ठीक है ना। तो इसको भी हम लोग क्या बोल देते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन, या इसको बोलते हैं मिड लैटिट्यूड साइक्लोन, ठीक है, चाहे इसको बोल दिया जाए, ठीक है, टेम्परेट साइक्लोन बोल दो, या इसको बोल दो मिड latitude cyclone. I hope यहाँ तक क्लियर है चीजें, समझ में आ रहा है? कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? पहले तो ट्रॉपिकल किसको बोलते हैं, टॉरिड ट्रॉपिकल किसको बोल देते हैं, टेम्परेट किसको बोल देते हैं, मिड लैटिट्यूड किसको बोल देते हैं, ये तो समझ लो। फिर बाद में कहाँ कहाँ किस पोर्शन में आता है वो जान लेंगे, ठीक है। चलो जान ही लेते हैं। आओ अब यहाँ पर देखो जरा, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, ठीक है। अगर हम यहाँ से एक लाइन खींचते हैं इस जगह से, ठीक है, इंडिया के मिड से जाता है, ये क्या लाइन है? ये आपका ट्वेंटी थर्ड है ना हाफ नॉर्थ, जिसको हम लोग बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं हम लोग? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। और ये है इक्वेटर, आई होप ये दिख रहा होगा आपको, ये है इक्वेटर, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? चलो इसको मैं और कलर से लिख देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं सर? ट्रॉपिक ऑफ, क्लियर है यहाँ तक या नहीं? ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इसको बोलते हैं कर्क रेखा, ठीक है। भारत को एकदम बीच से काटती है, भारत को एकदम बीच से काटती है, यहाँ पे ध्यान रख लेना, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, ठीक है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? इसको यहाँ पर बोलते हैं, ध्यान सुनना, इसको बोलते हैं कैप्रिकॉन, ठीक है। इसको क्या बोल देते हैं यहाँ पे? इसको यहाँ पर बोल देते हैं मकर रेखा, क्लियर है। इसको क्या बोलते हैं यहाँ पर? कर्क रेखा, इसको बोलते हैं मकर रेखा, क्लियर है यहाँ तक? यस और नो, फटाफट बताइए, यहाँ तक क्लियर है कि नहीं क्लियर है? हम्म, इंडिया के एट स्टेट क्रॉस करते हैं इसको, समझ में आया? अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये जितने भी आ रहे हैं, यहाँ पे ये जितने भी आ रहे हैं, ये सब ट्रॉपिकल साइक्लोन है। ये जितने भी नाम मैं लेऊँगा अब, अब देखो अमेरिका के पास आने वाले, अमेरिका के पास ये कैरिबियन सी, क्या बोलते हैं इसको, ये ये कहाँ पर आता है? ये आता है कैरिबियन सी में, ठीक है, कैरिबियन सी में आ जाता है। और यहाँ पर आपको इस दिशा में आपको दिखाई देगा, पैसिफिक ओशन में भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा, मतलब अमेरिकन कॉन्टिनेंट के आसपास, अमेरिकन कॉन्टिनेंट के आसपास आपको दिखाई देगा, ठीक है, अमेरिकन कॉन्टिनेंट के आसपास आपको दिखाई देगा। दूसरा, साइक्लोन कहाँ पर आता है? इंडियन कॉन्टिनेंट के आसपास, यहाँ पर इस इस दिशा में, ठीक है। तो ये आपको साइक्लोन दिखाई देगा, जिसको हिंदी में हम लोग चक्रवात बोल देते हैं, ठीक है। क्या बोल देते हैं हम लोग हिंदी में? चक्रवात बोल देते हैं। और यहीं पर अगर हम लोग बात कर लें, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कर लें, अगर चाइना की तरफ जो जा रहा है, जैसे मान लो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं, जो चाइना की तरफ जा रहा है, जापान की तरफ जा रहा है, इसको हम लोग टाइफून बोल देते हैं, ठीक है। और जो जाता है ऑस्ट्रेलिया की तरफ, जो ऑस्ट्रेलिया में आता है, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में आता है, उसको यहाँ पर वीली वीली बोल दिया जाता है। कई बार क्वेश्चन आया है कि सर वीली वीली साइक्लोन कहाँ पर आता है, तो ये आ गया आपका कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। I hope यहाँ तक क्लियर है। हम्म, क्लियर है? चलिए क्लियर है यहाँ तक, यहाँ तक क्लियर है। और टॉर्नेडो कहाँ पर आता है? टॉर्नेडो यहाँ पर आता है अमेरिका में। ट्विस्टेड ऐसे ही ऐसे ही लिखा था, ठीक है, हम्म, ठीक है, ऐसे ही मैंने लिखा था। चलो क्लियर है, क्वेश्चन समझ में आया। ल्यूमिनस इंटेंसिटी, अभी साइंस पढ़ा रहे हैं भाई, साइंस पढ़ा रहे हैं क्या? हम्म, <clears throat> कैंडला साउंड की वो पूछ रहे हो आप लोग। चलो क्लियर है या नहीं क्लियर है, फटाफट बताओ यहाँ पे, फिर आगे बात करते हैं। अब जैसे साइक्लोन के लोकल नेम यहाँ पे देख लेते हैं जरा। टाइफून कहाँ पर कहा जाता है? देखो चाइना सी में कहा जाता है, चाहे जापान में आए, चाहे चाइना में आए, चाहे फिलीपींस में आ जाए, चाहे चाइना में आए, चाहे फिलीपींस में आ जाए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर हम बात करें साइक्लोन कहाँ पर आता है? इंडियन ओशन में आता है, ठीक है। अब इंडियन ओशन तो पता ही है आपको भाई, हिंद महासागर। फिर हैरिकेन, जिसको हम लोग करेबियन सी में बोल देते हैं, करेबियन सी में आता है, ठीक है, जहाँ पर वेस्ट इंडीज आइलैंड है, आपने नाम सुना होगा, ठीक है, West Indies island. I hope clear है। हम्म, टॉर्नेडोज कहाँ पे आते हैं सर? यूएसए में आते हैं। तो कुछ साइक्लोन के नाम यहाँ पर हम लोगों ने देख डाले, सारे परफेक्टली क्लियर हो गए हैं आपको। I hope cyclone से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन <clears throat> बन सकते। देखो आज हम लोगों ने क्या क्या देखा, हम लोगों ने अर्थक्वेक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो देखे, साइक्लोन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो देखें। ssc के लेवल पे ऐसा नहीं है कि अगर हम लोग बात करें अदर लेवल पे चले जाएं, ठीक है, अदर लेवल पे चले जाएं तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। अलग लेवल पे जाएंगे तो अलग तरीके से दिखाई देंगे यहाँ पे, ठीक है। और वीली वीली कहाँ पर सर? ऑस्ट्रेलिया में। कई बार क्वेश्चन ये आ चुका है, कई बार क्वेश्चन ये आ चुका है वीली वीली, ठीक है, तो याद करके जाना। मुझे नहीं लगता अभी आपको भूलने की जरूरत है, भूल जाओगे, ठीक है, भूल तो नहीं पाओगे। चलो नेक्स्ट, ये स्थानीय नाम है आपके सामने हिंदी इंग्लिश दोनों में।
ठीक है, हम्म, चलो आई होप क्लियर है यहाँ तक। ठीक है, अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, the famous ring of fire amount about the 68% of the earthquake, जहाँ पर कितना प्रतिशत 68% अर्थक्वेक आता है, वो कहाँ पर है? अटलांटिक ओशन में है, इंडियन ओशन में है, पैसिफिक ओशन में है या आर्कटिक ओशन में है? जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा, फटाफट इसको शेयर कर दो। हम्म, फटाफट इसको शेयर कर देना भाई। चलो, हम्म, 68% अर्थक्वेक कहाँ पर आते हैं भाई, जल्दी से बताइए। हम्म, हिंद महासागर में साइक्लोन आते हैं ना, वो सबसे ज्यादा प्रेशर वाले होते हैं, सबसे ज्यादा खतरनाक वही होते हैं। पीडीएफ कब मिलेगा? पीडीएफ मिलने के लिए मैं तो कई बार बोल चुका हूँ, GS GA with Sanjay sir, यहाँ पर मैं क्लास के विद इन थर्टी मिनट में यहाँ पे पीडीएफ डाल देता हूँ। ठीक है, विद इन थर्टी मिनट में पीडीएफ यहाँ पे डाल देता हूँ, आप यहाँ पे ले सकते हैं। हम्म, कहाँ पर है सर? पैसिफिक ओशन है, इसको बोलते हैं अटलांटिक, इसको बोलते हैं प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर। क्लियर हो रही है यहाँ तक बात? पहले तो ये बताओ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है सभी को कि नहीं दिख रहा है? बताते चलो, नहीं दिख रहा है तो फिर चेंज कर लेते हैं। चलिए क्लियर हो रहा है यहाँ तक? जल्दी से बताइएगा। हम्म, ये टेलीग्राम ग्रुप यहाँ पे देख बता तो दिया है। हम्म, what is the right answer? Right answer is Pacific Ocean. What is the right answer? Pacific Ocean. अगर मैं यहाँ पे सीक्वेंस बताऊँ आपको ओशंस का तो आपको पता होगा। हम्म, चलो आपको ओशंस का क्या होता है भाई? पैसा। क्या होता है सर? पैसा। ठीक है, पैसा मतलब क्या? प्रशांत महासागर। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं sir? Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean, और लास्ट में क्या आ जाता है सर? आर्कटिक ओशन। क्लियर हो रहा है? चलो क्लियर है यहाँ तक, बहुत बढ़िया। नहीं कमेंट आया था, उसको मैंने देखा था कि शायद विजिबल नहीं है, ठीक है, ऑप्शन विजिबल नहीं है तो मैंने हटा दिया। चलो क्लियर है यहाँ तक, चलो परफेक्ट, ठीक है। प्रशांत महासागर परफेक्टली क्लियर है। अब जहाँ पर यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ यही ऑप्शन से रिलेटेड मैं दो चार चीज़ें बता देता हूँ आपको यहाँ पे, ठीक है। ऑप्शन से रिलेटेड आया है तो बता देता हूँ, ठीक है। हम्म, राइट ऑप्शन ये है। अगर हम लोग प्रशांत महासागर की बात करते हैं, it is contributed about the 33% of the ocean. हमारी पूरी अर्थ का 33% ओशन कवर किया है इसने। कितना? 33%। ट्रायंगुलर शेप है। कैसा शेप है यार? ट्रायंगुलर शेप है। बहुत सारे आइलैंड है यहाँ पे, बहुत सारे आइलैंड है। जैसे कि यहाँ पर बात करी जाए जोंडा आइलैंड है, होनोलुलु हवाईयन आइलैंड है, फिलीपींस एक आइलैंड है, ठीक है, कोरल आइलैंड है आपके, है ना, और इंडोनेशिया एक आइलैंड है, बहुत सारे आइलैंड है। आई होप क्लियर है, ठीक है, डन। ट्रेंच बड़ी फेमस है यहाँ पे, ठीक है, एक ट्रेंच है, ट्रेंचेस बड़ी फेमस है, जिसका क्या नाम है? मैरियाना ट्रेंच। मैरियाना ट्रेंच, जिसमें एक पॉइंट इसको बोलते हैं चैलेंजर डीप, ठीक है, चैलेंजर पॉइंट, ठीक है, चैलेंजर पॉइंट है। मरियाना गर्त बोल देते हैं हिंदी में, मरियाना गर्त बोल देते हैं, चैलेंजर पॉइंट बोल देते हैं, जिसकी डेप्थ कितनी है मीटर्स, 11033 मीटर्स। अब देखो ये पैसिफिक, यहाँ पर अगर ये रिंग देखोगे ना तो आपको देखो कितनी सारी ट्रेंच, ये देखो मरियाना ट्रेंच दिख रहा है, हम्म, यहाँ पर आपको दुनिया के सबसे ज्यादा वॉल्केनो भी मिलेंगे, वॉल्केनोज भी मिलेंगे, और यहीं पर बहुत ज्यादा अर्थक्वेक एक्टिविटीज भी मिलेंगी। जापान जो कि सबसे ज्यादा अर्थक्वेक का प्रदेश माना जाता है, ठीक है, अर्थक्वेक प्रदेश माना जाता है, अर्थक्वेक कहा जाता है इसको। आई होप यहाँ क्लियर है, यस यस यस, क्लियर हुआ, चलो ठीक है। तो ये आपका पैसिफिक ओशन हो गया, ठीक है। सबसे ज्यादा अर्थक्वेक यहीं पर आए हैं, Mariana trench world deepest trench, very good, हाँ सबसे डीपेस्ट ट्रेंच है। क्लियर है यहाँ तक? जल्दी से बताइए, यहाँ तक क्लियर है तो आगे चला जाए, आगे चला जाए। किसी ओशन पे अगर नाम आया है, ठीक है, किसी कंट्री के नाम पे अगर कोई ओशन है, किसी कंट्री के नाम पे कोई ओशन है तो ये है। ये कैसा ओशन है? ये एस शेप का ओशन है, ऐसा एस शेप का ओशन है, ठीक है, ऐसा एस शेप का ओशन है। क्यों? क्योंकि इसके इस तरफ आपको यूरोप दिख जाएगा, ठीक है, यूरोप है यहाँ पर, अफ्रीका है यहाँ पर, ठीक है, और इस तरफ आपको नॉर्थ अमेरिका दिखेगा और इस तरफ आपको साउथ अमेरिका दिखेगा। सिंपल चीज। तो ये एस शेप का नजर आ रहा है। अगर क्वेश्चन आ जाए एस शेप का ओशन किसको कहा जाता है, तो वो ओशन हो जाएगा अटलांटिक ओशन। दूसरा मोस्ट बिजिएस्ट ओशन है ये, सबसे बिजिएस्ट ओशन है ये, तो हम लोग कई बार क्वेश्चन कर चुके हैं यार, ठीक है। बिजिएस्ट ओशन है, बिजी बहुत ओशन है ये, ठीक है, क्योंकि सबसे ज्यादा यहीं पर ट्रेड होता है। सेकंड लार्जेस्ट ओशन है ये, ठीक है। ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये आपका फिफ्थ है सबसे लास्ट में, ठीक है। अगर वैसे आ जाओगे, आई होप क्लियर है यहाँ तक। हम्म, सारे क्वेश्चन हम लोगों ने देख डाले, ठीक है। आइलैंड सी भी बताऊंगा धीरे धीरे जैसे जैसे चीजें आएंगी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं, आइए, बहुत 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 important, there is no atmosphere on the moon. Moon पर कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, इसका कारण क्या है, जल्दी से बताइए। मून पर कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, इसका कारण क्या है? अ, सबसे करीब है हमारे, या it revolves around the earth, earth के अराउंड रिवॉल्व करता है। तीसरा, gets lights from the sun, sun से प्रॉपर लाइट प्राप्त करता है इसलिए, या escape velocity is lesser than the root mean square velocity of the molecule at the moon, ठीक है। हम्म, क्यों बिजी है? अच्छा, बिजी क्यों है? अच्छा चलो भाई, बिजी वाला भी बता देते हैं सीन आपको, बिजी क्यों कहा जाता है इसको, सुनो। क्योंकि अगर मैं यहाँ पे बना के बताऊं, एक सेकंड, यहाँ पे फिर इस जगह बनाना पड़ेगा ना, इस जगह बनाना पड़ेगा, ध्यान सुनो, ध्यान सुनो, ठीक है। क्योंकि अगर, ठीक है, इस तरीके से हम लोग बना के देखें, ठीक है, ये क्या है यहाँ पे, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, और यहाँ पर क्या चल रहा है, ये, ये चल रहा है आपका, ठीक है, और ये है पूरा ब्रिटेन, ठीक है, और फिर यहाँ पर क्या आ जाता है, यहाँ पर आपका जिब्राल्टर सी, स्पेन, पोर्तुगीज, ठीक है, फिर यहाँ पर यह आता है इटली, ठीक है, ये क्रोएशिया वाला, एथेंस वाला सीजन, ठीक है। तो अब ये देखो, ये कुछ ऐसा एस शेप का दिख रहा है, एस शेप का दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, एस शेप का दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? हम्म, जब ये एस शेप का दिख रहा है, और पहले क्या होता था कि जितने भी ये यूरोपियन कंट्रीज होती थी, जिसमें से कौन से यूरोपियन में भाई, इंग्लिश, ब्रिटिश जिसको बोल दिया जाए, ठीक है, ब्रिटिश, डच, पोर्तुगल्स, फ्रेंच, ये सभी तो ट्रेड करने के लिए पहले इस रूट से आते थे, लेकिन यहाँ पर ऑटोमन एम्पायर आ गया था, तो इसलिए इन्होंने अपनी नेवी बनाई। उसके बाद में यहाँ पर इस जगह पर बहुत सारे एरियाज में चले गए वो, ठीक है, उपनिवेश बना लिया सबको। तो भाई ट्रेड करते थे ना भारत में आने के लिए ये लोग यहाँ पे, ये सुनो, यस और नो बताइए फटाफट।
ठीक है, भारत में आने के लिए ट्रेड करते थे ना, भारत आए थे ना ट्रेड करने के लिए, ठीक। तो अब देखो भाई, समझ लो अपने हिसाब से क्यों बिजीएस्ट था, क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रेड करते थे, बहुत ज़्यादा ट्रेड होता था, ठीक है। अगर इस हम यहाँ पर बात कर लें कि लेट फोर्टीज से लेकर, मतलब लेट फोर्टीज यहाँ पर लेट फिफ्टीज से लेकर, मतलब फोर्टीन नाइन्टी टू में अमेरिका की खोज कर ली थी किसने, पोर्तुगल, कोलंबस ने। और फोर्टीन नाइन्टी एट में कौन आ गया था, वास्को डी गामा। तो इसके बाद से सब तो आते ही चले गए। फिर सिक्सटीन हंड्रेड में ब्रिटिशर्स आ गए भारत, ठीक है। तो ये सब आते चले गए और यहाँ पर ट्रेड होता चला गया। समझ में आया? इसलिए सबसे बिजीएस्ट है, आज भी ये ट्रेड रूट फॉलो किया जाता है, ठीक। चलो आगे बात कर लेते हैं यहाँ पे अब। <clears throat> चलो बताओ। हम्म D is the perfect answer of this. D इसका परफेक्ट आंसर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पहली चीज तो ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन जो है बहुत कम है, जिसके कारण यहाँ पर क्या है, जो ग्रेविटी के कारण ग्रेविटी लेस है ना, ग्रेविटी क्या है, लेस है, तो बाइंड नहीं कर पाती है यहाँ पे जो एटमॉस्फेयर के मॉलिक्यूल है ना, एटमॉस्फेयर के मॉलिक्यूल है उसको यहाँ पर बाइंड नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पर मॉलिक्यूल इसके वेलोसिटी से चले जाते हैं बाहर, ठीक है। आई होप क्लियर हुआ है यहाँ तक। हाँ, डी परफेक्ट आंसर है इसका, एटमॉस्फेयर ना होने की वजह से। अब चलो मून पे बात कर देते हैं यहाँ पे थोड़ा सा, ठीक है। मून को क्या बोला जाता है सर? लूना बोला जाता है। दूसरी चीज़, मून से भी यहाँ पर एक एक चीज़ हम लोग देखते हैं, क्या क्या चीज़ देखते हैं मून से रिलेटेड, ये है हमारी अर्थ, ठीक है, और एक डिस्टेंस शॉर्टर होती है, एक डिस्टेंस ज़्यादा होती है, ठीक है ना। तो एक सेकेंड, ठीक, हम्म, तो अब यहाँ पर अगर हम बात बोलें, ध्यान सुनना, ठीक है, चलो ठीक है, ये डिस्टेंस की अगर हम बात करें यहाँ से, ध्यान सुनना, ठीक है, ये डिस्टेंस की बात करें, इसको यहाँ पर क्या बोलते हैं, इसको यहाँ पर बोलते हैं शॉर्टर डिस्टेंस, और ये शॉर्टर डिस्टेंस हमेशा क्या कहलाती है, पैरिगी। क्या कहलाती है ये? पैरिगी कहलाती है। क्लियर हो गई बात? क्या कहलाती है? पैरिगी। इसको बोलते हैं एपोगी, ठीक है, एपोगी। ये शॉर्टर डिस्टेंस होती है, लॉन्गर डिस्टेंस होती है, समझ में आया? ठीक है। अब यहाँ पर पृथ्वी, ये पृथ्वी भी तो चक्कर लगा रही है, किसके? पृथ्वी भी तो चक्कर लगा रही है, यहाँ पे बीच में क्या है भाई, यहाँ पे बड़ा सा सूर्य है, ये इसके चारों तरफ चक्कर लगा रही है, समझ में आया? ये इसके चारों तरफ चक्कर लगा रही है, इसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, तो वो अपना हिसाब हिसाब चलता रहता है। इसको बोलते हैं उप, यहाँ पे अपभू बोल देते हैं हिंदी में इसको, इसको उपभू बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। हिंदी इंग्लिश वालों कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये अर्थ है, ये आपका मून है, ठीक है, हाँ ठीक है। अब एटमॉस्फेयर ना होने की वजह से, एटमॉस्फेयर ना होने की वजह से क्या होता है, बहुत सारे मीटियोर्स नीचे की ओर, यहाँ पर क्या होता है, मीटियोर्स फॉल होते हैं, बहुत सारे मीटियोर्स फॉल होते हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पर बहुत सारा क्या बना दिया इन्होंने, क्रेटर्स बना दिए। क्या बना दिए यहाँ पर, क्रेटर्स, क्रेटर्स बना दिए हैं, गड्ढे जिसको बोलते हैं चंद्रमा पे, ठीक है। हाँ, तो इसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पर प्रकाश रुक जाता है। जो लाइट होती है ना, जो सन, जो सन है, सन से जो लाइट इस पर पड़ती है, रिफ्लेक्ट होती है, तो हमको ये चमकीला सा नजर आता है इसका, क्योंकि उसका कुछ, इसका खुद का कोई प्रकाश तो है नहीं, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ क्या होता है, लाइट ट्रैप हो जाती है इस तरीके से, लाइट जो है यहाँ ट्रैप हो जाती है, तो लाइट का रिफ्लेक्शन नहीं पड़ता, तो ये हमको थोड़ा सरफेस इसकी डार्क दिखाई देती है। तो जो सरफेस डार्क दिखाई देती है, हम लोग बोलते हैं चाँद में दाग है। अरे भैया दाग नहीं है, क्रेटर्स है, दाग नहीं है, क्रेटर्स है वहाँ पे। क्लियर हुआ है यहाँ तक? दाग नहीं है, क्रेटर्स है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जब हम लोग मोशन की बात करते हैं मून पे, तो यहाँ पर क्या होता है सर, रोटेशन और रिवॉल्यूशन, ठीक है, यही तो दो होता है। क्या होता है भाई, रोटेशन और revolution, rotation and revolution. I hope clear है। इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं यहाँ पे, इसको बोलते हैं घूर्णन, इसको बोलते हैं परिक्रमण। डन डन। यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं, ये दोनों लगभग लगभग सेम होते हैं, 27 डेज। कितने होते हैं भाई, 27 डेज। फटाफट रिप्लाई करना, ठीक है, 27 डेज होते हैं। तो होता क्या है, होता ये है कि हमको ये एक साथ एक समय से घूमते रहते हैं अपनी, देखो ध्यान से, अपनी एक्सिस पे भी, अपनी एक्सिस पे भी सेम डायरेक्शन से घूमते हैं और हमारी पूरी अर्थ पे भी सेम सेम स्पीड से घूमते हैं, ठीक है। आई होप क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात बोलें, बनाते रहते हैं, ठीक है, इसकी वजह से क्या होता है कि कुछ सरफेस हमको दिखाई नहीं देती है इसकी, ठीक है, और वो सरफेस हमेशा कभी भी नहीं दिखाई देती हमको, ये ये वाली सरफेस हमको कभी भी शोन नहीं होती है, ध्यान रख लेना। यहाँ पर अगर हम इस तरह से बना के देखें तो ये सरफेस हमको कभी भी नहीं शो होती है, ठीक है, ये सरफेस हमको कभी भी शो नहीं होती है, ठीक है, कुछ साइड हमको कभी भी शो नहीं होती है। अगर हम बात करें तो जो साइड हमको शो नहीं होती है, जो साइड हमको शो नहीं होती है, ये जो, जो साइड शो होती है पहले उसको देख लेते हैं। 59% साइड शो होती है और 41% हमेशा डार्क रहता है, ठीक है, डार्क। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी। क्या बोलते हैं इसको, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी। क्या बोलते हैं, शांति का सागर। क्लियर हो रहा है, शांति का सागर बोलते हैं इसको। समझ में आया?
यहाँ तक क्लियर है? क्योंकि सन अर्थ पास, मून, मून और अर्थ पास पास में, इसलिए पेरिगी है वो। मून और अर्थ पास पास में इसलिए पेरिगी है, दूर दूर होते तो एपोगी होता। क्लियर है यहाँ तक? हम्म, इसको शांति का सागर बोल देते हैं। और जब पास होता है मून, ध्यान सुनना, जब मून क्या होता है, पेरिगी की कंडीशन में होता है, पेरिगी कंडीशन में होता है, ठीक है, तो यहाँ पर थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट मोर, ठीक है, लार्जर दिखाई देता है, बड़ा दिखाई देता है, तीस प्रतिशत अधिक बड़ा दिखाई देता है। आई होप क्लियर हो रहा है। देखो मून से रिलेटेड भी हम लोगों ने सारी बातें कर डाली, ठीक। और मून के साउथ पोल पे यहाँ पर क्या है, एक माउंटेन है, ये मून है, मून का साउथ पोल है, ठीक है। साउथ पोल पे एक माउंटेन है जिसका नाम है लेबनिट्स, लेबनिट्स। यहाँ पर एक माउंटेन है, बड़ा माउंटेन है ये, है बहुत सारे माउंटेन, लेकिन सबसे ऊँचा माउंटेन साउथ पोल पे है, लेबनिट्स जिसको बोल देते हैं, लेबनिट्स। आई होप क्लियर है, परफेक्टली करेक्ट, समझ में आया सभी को? जल्दी से बता दो, आओ आगे बात करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर ये आंसर एक तो हो गया आपका, ठीक है, जो था शांतिक सागर इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर अभी तक हम लोग को कुछ पता ही नहीं है डार्क फेज में, और यहाँ पर पूरी आइस है, ठीक है, प्रॉपर वे में आइस है, ठीक है, हाँ। और यहाँ पर अभी तक, अभी तक क्या कोई भी सैटेलाइट भी नहीं गई है, नील आर्मस्ट्रॉन्ग यहाँ पर नहीं गए हैं, ठीक है। इस साउथ का जो साउथ पोल है यहाँ पर जल्दी कोई गया भी नहीं है साउथ साइड में, ठीक है, बैक साइड में इसमें कोई गया भी नहीं है क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर अंधेरा है। यहाँ पर हमारे चंद्रयान टू को जाना था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली, अ, जो रोवर था वो उस तरह से नहीं पहुँच पाया वहाँ पे, ठीक है, अनफॉर्चुनेटली। चलिए बेटर लक नेक्स्ट टाइम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे डिस्टेंस विस्टेंस सब दिखा के मैंने आपको बता दिया। पेरिगी की जब कंडीशन होती है, देख रहे हो, ठीक, ब्राइटर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? यहाँ देखो जरा, हाँ, बड़ा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? कंपेयर करो जरा, बड़ा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? एपोगी से बड़ा दिख रहा है चाँद कि नहीं दिख रहा है? हाँ ठीक, क्लियर है कि नहीं क्लियर है, पहले तो ये बताओ। हम्म, तो ये डिस्टेंस जो हम बता रहे हैं ये क्या है? ये सर है पेरिगी, ये क्या डिस्टेंस है सर? एपोगी।
अभी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, है ना। चलो चलो तो आज के लिए इतना ही रखते हैं फिर, ठीक है। I hope you all enjoy the class. समझ में आया होगा आपको कॉन्सेप्ट। सभी चीज़ों में मैं कॉन्सेप्ट लेके चलता हूँ, कॉन्सेप्ट भी बताता हूँ, बैकग्राउंड जानकारी भी प्राप्त करने, प्राप्त कराने की कोशिश करता हूँ आप लोगों को। यदि कोई डाउट आता है तो पूछिए और साथ ही साथ में जुड़िए। कहाँ पर? यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाती है G S G A with Sanjay sir पे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ में कमेंट भी कर दीजिएगा। चलिए, जितने व्यूज़ हैं उतने कम से कम लाइक तो होने चाहिए ना, यस और नो। चलिए नेक्स्ट टाइम बात करते हैं। Thank you, thanks a lot.